नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सभी। आपका स्वागत है आपके अपने चैनल kshitij let's learn पे। साथियों, हम बात कर रहे थे RTE Act की। RTE Act की बात करते समय अपन ने बात की RTE Act में कितने अध्याय होते हैं। संपूर्ण बातें अपन ने RTE Act के बारे में तीन, तीन क्लास से पहले डाल चुके हैं, उसमें अपन ने बात कर चुके हैं। अध्याय सात हैं, धाराएं अड़तीस हैं और अनुसूची एक है। अध्याय एक की अपन ने बात की प्रारंभिक परिचय की। प्रारंभिक परिचय धारा, उसमें प्रारंभिक परिचय में धारा एक और दो है। फिर बात की अध्याय दो की, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार, धारा तीन से पाँच। साथियों, फिर बात की अध्याय तीन की, समूचे सरकार एवं माता-पिता के कर्तव्य, जिसमें धारा छह से लेकर ग्यारह तक आती हैं। और आज इस चैप्टर को समाप्त कर देंगे। अध्याय चार, अध्याय पाँच, अध्याय छह और अध्याय सात की बात करेंगे, क्योंकि कुल अध्याय सात हैं और धाराएं अड़तीस हैं, तो टोटल धारा अड़तीस धाराओं की अपन बात करेंगे। छह से ग्यारह धाराएं, ग्यारह तक धाराएं अपन समूचे सरकार एवं माता-पिता के कर्तव्य अध्याय तीन में पढ़ चुके हैं। तो साथियों, अध्याय चार, चार विद्यालय एवं शिक्षकों के कार्य, कर्तव्य एवं अधिकार। अध्याय चार कौन सा है? विद्यालय एवं शिक्षकों के कार्य, कर्तव्य एवं अधिकार। इसमें धारा बारह से लेकर अट्ठाईस तक धाराएं अपनी चलेंगी। धारा बारह से अट्ठाईस तक इसमें धाराएं चलने वाली हैं। धारा बारह की अपन बात करते हैं, क्योंकि ग्यारह धाराएं अपन अध्याय तीन में कर चुके हैं। अध्याय चार है ये विद्यालय एवं शिक्षकों के कार्य, कर्तव्य एवं अधिकार। अब आप धैर्यपूर्ण देखिएगा, आपको पूरा समझ में आएगा। इससे पहले अपन ने बोर्ड पे पढ़ा रखा है, क्योंकि अब इसको समाप्त करने की बारी है जल्दी, तो इसको अपन इस पे पढ़ाएंगे। बोर्ड पे पढ़ाएंगे तो एक एक को अपन लेने में, लिखने में समय लग जाता है, इसलिए साथियों तो बात करते हैं धारा बारह की, अध्याय चार में विद्यालय एवं शिक्षकों के कर्तव्य। अब देखो साथियों, धारा बारह क्या बोलती है, इस बात पर ध्यान दीजिए आप। धारा बारह अपने बीच में क्या बोलती है? धारा बारह बोलती है, सरकार द्वारा स्थापित व संचालित स्कूल प्रवेश लेने वाले बालक को प्राथमिक शिक्षा पूर्ण करवाएगा। सरकार से सहायता प्राप्त करने वाले एवं निजी स्कूल प्रारंभिक कक्षा के कुल पच्चीस परसेंट छात्रों को निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध करवाएंगे। प्राइवेट स्कूल में पच्चीस परसेंट छात्रों को निःशुल्क शिक्षा के लिए सरकार द्वारा तय की गई राशि उपलब्ध कराई जाएगी। प्रत्येक विद्यालय स्थानीय प्राधिकरण द्वारा चाही गई सूचना उपलब्ध करवाने के लिए बाध्य होगा। यानी धारा जो बारह है साथियों, धारा बारह क्या बोलती है? धारा बारह बोलती है साथियों कि जो सरकार है वो RT act 2009 की धारा 12 के अनुसार ये प्रावधान करती है कि सभी निजी शिक्षण संस्थाओं को अपने विद्यालय की प्रथम कक्षा की कुल छात्र संख्या का 25 परसेंट सीटों पर निर्धन वर्ग, अपन ने बात की थी पहले कि 25 परसेंट सीटों पे निर्धन वर्ग आता है। जब अपने निर्धन वर्ग की बात की थी तो एक लाख रुपए की बात आती है। कितने की आती है? एक लाख रुपए की बात आती है साथियों, एक लाख रुपए की बात आती है। जब अपने निर्धन वर्ग की बात की तब एक लाख रुपए राशि आती है निर्धन वर्ग की, जिसकी एक लाख से कम हो। पहले क्या था, जिसकी ढाई लाख से कम राशि हो, ढाई लाख से कम रुपए जो कमाता हो सालाना, वो क्या आएगा, वो निर्धन में आएगा। लेकिन अब एक लाख कर दिया गया है। तो क्या है साथियों, पच्चीस परसेंट सीटों पर उन बच्चों के लिए आरक्षित रखा जाएगा जिनके अभिभावक का वार्षिक आय कितनी है, एक लाख रुपए है। मतलब धारा बारह में केवल इतना ही कहा गया है कि 25 परसेंट छात्रों को, ये जो 25 परसेंट छात्र हैं उसको निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध करवाई जाएगी। निःशुल्क शिक्षा, जिन निःशुल्क शिक्षा किनकी भाई, जिनके एक लाख रुपए माता पिता की आय कितनी है, एक लाख रुपए, उनको सा, उनको साथियों। यहाँ तक समझ में आया भाई। धारा बारह में यह कहा गया है कि 25 परसेंट छात्रों को निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध कराई जाएगी जिनके माता पिता की सालाना इनकम एक लाख रुपए है। पहले ढाई लाख रुपए हुआ करती थी। धारा बारह में ये बात कही गई है साथियों। आगे देखिए धारा तेरह, धारा तेरह अध्याय चार का धारा तेरह। धारा तेरह क्या बोलती है, इस बात को आप समझिए। धारा तेरह बोलती है, केवल इतनी बात बोलती है कि प्रवेश के लिए कोई फीस या परीक्षा नहीं लेना। मतलब बिना कोई परीक्षा और बिना कोई फीस के प्रवेश होगा। उल्लंघन करने पर प्रवेश शुल्क के दस गुना तक जुर्माना। मतलब अगर कोई कक्षा आठ तक कोई भी विद्यालय हो, अगर वो धारा तेरह में ये प्रावधान किया गया है कि प्रवेश पर कोई भी फीस नहीं ली जाएगी तथा किसी भी प्रकार की कोई प्रवेश परीक्षा नहीं ली जाएगी, यदि कोई ऐसा करता है साथियों तो इसका उल्लंघन करने पर शुल्क के दस गुना, शुल्क के दस गुना, मतलब उसने शुल्क लिया मान लो हजार रुपये, तो उसके दस गुना दस हजार रुपये उसको किसको, संस्था को देने पड़ेंगे जुर्माना, और या पच्चीस हजार तक का जुर्माना संबंधित शिक्षण संस्था को देना पड़ेगा। केवल यही बात इसमें कही गई है साथियों। पच्चीस से पचास हजार रुपये तक का जुर्माना उसको भरना पड़ेगा अगर वो प्रवेश, प्रवेश लेते समय फीस लेता है या कोई परीक्षा लेता है साथियों। धारा तेरह में ये कहा गया है। धारा तेरह और धारा बारह अपने कर ली।
धारा बारह में जैसा कि अपन ने बताया कि पच्चीस परसेंट छात्रों को निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध कराई जाएगी, जिनके माता पिता की एक लाख तनख्वाह होती है। पच्चीस परसेंट सीटों पर उन्हें रिजर्व कर दिया जाएगा। और धारा तेरह में प्रवेश के समय कोई भी फीस नहीं लेगा, नई परीक्षा लेगा। ये धारा तेरह और धारा बारह के बारे में अपने बात की। धारा चौदह पे चलते हैं। धारा चौदह क्या बोलती है साथियों? धारा चौदह के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि प्रवेश के लिए आयु का सबूत ना होने पर भी विद्यालय में बालक को प्रवेश से इनकार नहीं किया जा सकता। समझने वाली बात यह है कि बालक की आयु के निर्धारण के लिए सरकार द्वारा तय किए गए दस्तावेजों को आधार माना जाएगा। जन्मतिथि प्रमाण पत्र न होने पर भी प्रवेश से इनकार नहीं किया जाएगा। भाई अपन ने पढ़ा था पहले कि जो आयु के आधार पर इसमें एडमिशन दिया जाएगा RTE Act के अनुसार, लेकिन अगर मान लीजिए किसी की जन्मतिथि का प्रमाण पत्र नहीं है, किसी विद्यार्थी के पास जन्मतिथि का कोई प्रमाण पत्र नहीं है या कोई डॉक्यूमेंट्स भी नहीं है, तो भी उसको प्रवेश से इनकार नहीं कर सकते। RTE Act में उसको प्रारंभिक शिक्षा देनी ही पड़ेगी, धारा चौदह ये कहती है साथियों। तो धारा बारह, धारा तेरह, धारा चौदह अपन ने कर ली। धारा पंद्रह देखिए, धारा पंद्रह क्या बोलती है? धारा पंद्रह ये बोलती है कि शैक्षणिक सत्र के प्रारंभ में या सरकार द्वारा तय समय अवधि के दौरान या उसके बाद भी प्रवेश तय अवधि के पश्चात प्रवेश की स्थिति में तय तरीके से अध्ययन पूरा करवाया जाएगा। साथियों इसमें दो बातें आती हैं साथियों। इसमें पहली बात ये आती है कि बालक के प्रवेश की अंतिम तिथि तीस सितंबर मानी गई है गवर्नमेंट के द्वारा, तीस सितंबर। बालक तीस सितंबर तक प्रवेश ले सकते हैं, ये डेट गवर्नमेंट द्वारा मानी गई है। लेकिन अगर कोई बालक इस अवधि तक एडमिशन नहीं लेता है, तीस सितंबर तय है, किंतु फिर भी बालक संपूर्ण वर्ष के दौरान कभी भी प्रवेश उसको दिया जा सकता है। अगर किसी कारणवश वो तीन सितंबर तक एडमिशन उसका नहीं होता है, वो प्रवेश नहीं ले पाता है, तो ऐसा नहीं है कि भाई तीस सितंबर तक ही उसको प्रवेश दिया जाएगा, उसके पश्चात भी विद्यालय उसको प्रवेश देने के लिए मना नहीं कर सकता, उसको विद्यालय प्रवेश देने के लिए मना नहीं कर सकता, ये बात इसमें कही गई है। और उसका अध्ययन पूरा करवाया जाएगा। धारा पंद्रह में ये बात कही गई है साथियों। धारा सोलह की तरफ चलते हैं। धारा सोलह क्या बोलती है? धारा सोलह बोलती है भाई किसी भी बालक को फेल नहीं किया जाएगा। समझ लीजिए आप, प्रारंभिक शिक्षा होती है साथियों एक से लेकर आठवीं तक, एक से लेकर आठवीं तक के कक्षाओं को के बालकों को कोई भी फेल नहीं कर सकता। अगर आठवीं में बोर्ड परीक्षा भी वो लेते हैं, कोई भी राज्य अगर आठवीं में बोर्ड परीक्षा भी लेता है तो उसमें वो उसको विद्यार्थी को फेल नहीं कर सकता, फेल नहीं कर सकता कि भाई प्रारंभिक शिक्षा एक से आठ कक्षा धारा टू एफ़ में परिभाषा है। भाई एक से आठ की प्रारंभिक शिक्षा की परिभाषा अपन ने कहाँ पे पढ़ी थी? टू एफ़ में पढ़ी थी। आपने ध्यान दिया होगा तो अपन ने टू एफ़ में ये परिभाषा पढ़ी थी। तो क्या होता है कि जो प्रारंभिक अगर जो प्रारंभिक शिक्षा है उसमें बच्चे को क्या है, फेल नहीं किया जाएगा। अगर आठवीं की अगर बोर्ड परीक्षा भी लगती है तो भी वो राज्य उस बच्चे को फेल नहीं करेगा। धारा सोलह ये कहती है। अपन ने पढ़े साथियों अभी तक अभी तक अपन ने पढ़ा धारा बारह। धारा बारह ये कहती है कि भाई पच्चीस परसेंट छात्रों को निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध करवाई जाएगी जिनके माता पिता की एक लाख तक की सालाना आय हो। धारा बारह ये कहती है। धारा तेरह ये कहती है कि प्रवेश के लिए कोई भी फीस या परीक्षा नहीं ली जाएगी। अगर ऐसा कोई संस्था करता है तो उसको पच्चीस हजार से पचास हजार तक का जुर्माना और जो वो शुल्क लेता है उसका दस गुना जुर्माना उसको देना पड़ेगा। धारा तेरह ये कहती है फीस या परीक्षा नहीं ले सकते प्रवेश के लिए। धारा चौदह ये कहती है कि अगर बालक के पास जन्मतिथि का प्रमाण पत्र नहीं है और कोई प्रमाण पत्र नहीं है तो भी उसे प्रवेश से इनकार नहीं किया जाएगा। धारा चौदह ये कहती है। धारा पंद्रह ये कहती है साथियों कि जो शैक्षणिक सत्र है उसका तीस सितंबर जो डेट है, अगर उसके पश्चात भी कोई विद्यार्थी एडमिशन लेता है तो उसको प्रवेश दिया जाएगा। धारा सोलह ये कहती है कि किसी भी विद्यार्थी को एक से लेकर कक्षा आठ तक फेल नहीं किया जाएगा। ये कौन सी धारा कहती है? सोलह अध्याय चार की। चलो आगे चलते हैं साथियों, अध्याय चार में धारा सत्रह पे अपन बात करते हैं। धारा सत्रह क्या बोलती है? धारा सत्रह ये बोलती है कि मानसिक रूप से बालक को आप प्रताड़ित नहीं कर सकते। बालक की परिभाषा की बात करें तो बालक की परिभाषा किसमें दे रखी है साथियों? टू सी में। बालक की परिभाषा की अगर अपन बात करें तो बालक की परिभाषा दे रखी है टू टू सी में। बालक की परिभाषा किसमें दे रखी है? टू सी में। क्या कहा गया धारा सत्रह में? शारीरिक मानसिक रूप से प्रताड़ित प्रताड़ित नहीं किया जाएगा किसी भी बच्चे को, शारीरिक एवं मानसिक रूप से प्रताड़ित नहीं किया जाएगा। साथियों धारा सत्रह ये कहती है उल्लंघन पर सेवा नियमों के अधीन अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी। अगर कोई संस्था या कोई अध्यापक ऐसा उल्लंघन करता है, बच्चों के साथ शारीरिक व मानसिक प्रताड़ना करता है, उन्हें कक्षा में गलत सलत उनसे प्रति टिप्पणी करता है, अगर उनकी शिकायत कर दी जाए तो अनुशासनात्मक अनुशासनात्मक उन पर कार्रवाई की जाएगी। साथियों धारा सत्रह ये बात कहती है। यहाँ तक समझ में आया आपको? धारा अट्ठारह पे चलते हैं साथियों। धारा अट्ठारह क्या बात कहती है, इसकी बात अपन करते हैं। धारा अट्ठारह, अब देखिए साथियों, धारा अट्ठारह बोलती है कि बिना सरकार की पूर्वानुमति व प्रमाण पत्र के कोई स्कूल नहीं खोला जा सकेगा। मतलब स्कूल की, स्कूल खोलने के लिए सरकार की पूर्वानुमति की और प्रमाण पत्र की जरूरत पड़ेगी तथा प्रारूप अवधि तरीके व शर्तों के अधीन स्कूल खोलने की अनुमति के लिए प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। जो सरकार, जो समुचित सरकार जो फैसला करेगी, समुचित सरकार जो शर्तें रखेगी, उनके अकॉर्डिंग स्कूल को मान्यता दी जाएगी, उनके अकॉर्डिंग स्कूल खोली जाएगी। मान्यता की शर्तों के उल्लंघन पर लिखित आदेश द्वारा मान्यता वापस उनकी ले ली जाएगी। साथियों, मान्यता वापसी से पूर्व विद्यालय को सुनवाई का अवसर, मान्यता वापसी पर उस विद्यालय के छात्र पास के अन्य विद्यालय में प्रवेश दिया जाएगा। मतलब अगर किसी विद्यालय की मान्यता ले ली गई है तो उसमें पढ़ रहे बच्चों का क्या होगा, उन उसमें पढ़ रहे बच्चों को दूसरी जगह एडमिशन दे दिया जाएगा। मान्यता प्रमाण पत्र के बिना या मान्यता समाप्ति पर स्कूल चलने पर जुर्माना प्रतिदिन के हिसाब से, प्रतिदिन के हिसाब से कितना, एक लाख रुपए तक का जुर्माना होगा। सीधी सिंपल भाषा में बात करें तो यदि कोई विद्यालय संगठन सरकार द्वारा तय मानकों को पूरा नहीं करता है तो उस विद्यालय संचालन की अनुमति नहीं दी जाएगी। उससे उसकी अनुमति अगर वो सभी मानकों को पूरा करता है तो अनुमति दी जाएगी, अगर उनका उल्लंघन करता है तो एक लाख रुपए तक का जुर्माना उन पर लगाया जाएगा या उनकी जो अनुमति है, जो उनकी मान्यता है वो छीन ली जाएगी। धारा अठारह ये बात कहती है। आपको समझ में आया? धारा उन्नीस पे चलते हैं साथियों। धारा उन्नीस क्या कहती है? विद्यालय को मान्यता प्रदान करने की शर्त की बात करती है। मतलब कि कोई भी विद्यालय संगठन समुचित सरकार, अब समुचित सरकार की बात करें तो समुचित सरकार में केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार आती है। धारा टू ए में अपन ने इसे पढ़ा था समुचित सरकार में। तो समुचित सरकार के परिवर्तित मानकों को पूरा नहीं करता है तो उस विद्यालय संगठन की मान्यता रद्द कर दी जाएगी, ये बात करी गई है। मान्यता प्रदान करने की शर्तों में क्या बात की गई है कि अगर सरकार के समुचित सरकार के परिवर्तन मानकों को अगर कोई पूरा नहीं करता है तो उस विद्यालय संगठन की मान्यता रद्द कर दी जाएगी साथियों। और बीसवीं धारा पे चलते हैं, इसमें मान्यता रद्द करने पर बात की गई है। विद्यालय संगठन अगर समुचित सरकार के परिवर्तित मानकों को पूरा नहीं करता है तो मान्यता रद्द कर दी जाएगी। धारा बीस क्या कहती है? धारा बीस कहती है भाई केंद्र सरकार द्वारा लिखित अधिसूचना द्वारा संशोधन संभव, यानी समुचित सरकार को यह अधिकार प्राप्त है कि वह विद्यालय स्थापना के लिए तय किए गए मानक में परिवर्तन कर सकता है। मतलब जो समुचित सरकार है वो जो तय किए गए मानक हैं उसमें संशोधन संभव, उसमें परिवर्तन कर सकती है। समुचित सरकार उसमें परिवर्तन कर सकती है साथियों, परिवर्तन कर सकती है समुचित सरकार द्वारा। बीच में ये कहा गया है। अपने अध्याय अपन ने अध्याय चार में धारा बारह से लेकर धारा बीस तक पढ़ा। धारा बारह से धारा बीस तक क्या कहा गया है, इस बात को एक बार वापस दोहरा लेते हैं जल्दी जल्दी। देखो साथियों, बात करते हैं सबसे पहले धारा बारह की। धारा बारह में केवल इतना ही कहा गया है कि 25 परसेंट तक छात्रों को निःशुल्क एडमिशन दिया जाएगा, निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी, जिनके माता पिता माता पिता की इनकम एक लाख रुपए है। धारा बारह में कहा गया है कि प्रवेश और फीस या परीक्षा नहीं ली जाएगी, मतलब प्रवेश के समय कोई भी फीस परीक्षा नहीं ली जाएगी। अगर कोई ऐसा उल्लंघन करता है तो पच्चीस हजार व पचास हजार का जुर्माना और प्रवेश शुल्क अगर वो हजार रुपये लेता है तो दस गुना करके उसका जुर्माना उसको देना पड़ेगा। धारा तेरह ये बात कहती है। धारा चौदह ये बात कहती है साथियों, बालक की आयु के निर्धारण के लिए सरकार द्वारा तय किए गए दस्तावेजों को आधार माना जाएगा। जन्मतिथि प्रमाण पत्र न होने पर भी प्रवेश दिया जाएगा। धारा पंद्रह ये बात करती है कि तीस सितंबर जो प्रवेश तिथि है, अगर उससे लेट भी कोई विद्यार्थी आता है तो उसका एडमिशन ले लिया जाएगा। धारा सोलह यह कहती है कि एक से आठ तक किसी को फेल नहीं किया जाएगा। धारा सत्रह यह कहती है कि मानसिक व शारीरिक प्रताड़ना आप विद्यार्थी को नहीं दे सकते। धारा अठारह ये कहती है साथियों, धारा अठारह कहती है कि यदि कोई विद्यालय संगठन सरकार द्वारा तय मानकों को पूरा नहीं करता है तो विद्यालय संचालन की अनुमति उससे छीन ली जाएगी और एक लाख रुपए का उसका जुर्माना होगा। अगर वो ऐसा पूरा करता है तो वो विद्यालय चला सकता है। तो सरकार के सरकार के आदेशों का उसको मानना पड़ेगा, ये बात इसमें कही गई है। साथियों, धारा उन्नीस की बात करते हैं। धारा उन्नीस में विद्यालय को मान्यता प्रदान की शर्तों पर बात की गई है कि कोई भी विद्यालय संगठन समुचित सरकार के परिवर्तित मानकों को पूरा नहीं करता है तो उस विद्यालय संगठन की मान्यता रद्द कर दी जाएगी। ये बातें धारा उन्नीस में कही गई है। धारा बीस में क्या कहा गया है? धारा बीस में कहा गया है कि केंद्र सरकार द्वारा लिखित अधिसूचना द्वारा संशोधन संभव, यानी समुचित सरकार को यह अधिकार प्राप्त है कि वह विद्यालय स्थापना के लिए तय किए गए मानकों में परिवर्तन कर सकता है, संशोधन कर सकता है। कौन कर सकती है? समुचित सरकार, यानी केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार समुचित सरकार में आती हैं। धारा 21 की बात करते हैं साथियों। धारा 12 से लेकर 20 अपन ने पढ़ी। जो अध्याय चार है उसमें धाराएं कितनी हैं अपन ने बात करती हैं। अध्याय चार में धाराएं कितनी हैं इसकी अपन ने बात की है। अध्याय चार में साथियों जो धाराएं हैं वो धाराएं हैं धारा बारह से लेकर धारा अट्ठाईस तक, तो बीस धाराओं की अपन ने बात कर ली। इक्कीसवीं देखो, इक्कीसवीं धारा क्या कहती है? इक्कीसवीं धारा कहती है विद्यालय प्रबंधन समिति का गठन, संगठन व कार्यों की बात करती है। मैं आपको समझाता हूं, आप ढंग से समझिए धारा 21 को। प्रत्येक विद्यालय को विद्यालय का प्रबंधन तथा नियंत्रण करने हेतु स्थानीय अभिभावकों को सम्मिलित करना होगा, यानी स्कूल मैनेजमेंट कमेटी उनको बनानी होगी, जिसको एस एम सी बोलते हैं। एस एम सी मतलब हर विद्यालय को S M S M C बनानी पड़ेगी, यानी स्कूल मैनेजमेंट कमेटी, प्रबंधन समिति का गठन, जिसमें 75% अभिभावक रहेंगे, 25% स्कूल के सदस्य रहेंगे, जिसमें 75% अभिभावक और 25% स्कूल के सदस्य, जिसमें 50% महिलाएं और टोटल 16 सदस्य। एसएमसी में टोटल 16 सदस्यों की बनेगी टीम। एसएमसी की फुल फॉर्म है स्कूल मैनेजमेंट कमेटी, प्रबंधन समिति का गठन, जिसमें 16 सदस्य होंगे, जिसमें 75% अभिभावक रहेंगे और 25% स्कूल के सदस्य, जिसमें 50% महिलाएं यानी 16 में से 8 महिलाएं रहेंगी। किया जाना चाहिए, जिसमें एसएमसी का क्या किया जाना चाहिए, गठन किया जाना चाहिए, जिसमें वर्तमान में कुल 16 सदस्यों को रखा गया है। समझ में आ गया। विद्यालय प्रबंधन के लिए समिति का गठन एवं कार्य की बात कही गई है। तो विद्यालय प्रबंधन के लिए कौन सी समिति का गठन करना है, एसएमसी का, और उसके संगठन फिर उसका कार्य करेगी वो एसएमसी अपना कार्य करेगी, जिसमें एसएमसी में 75% तो अभिभावक रहेंगे और 25% अपने जो शिक्षक रहेंगे वो रहेंगे, जिसमें से 50% महिलाएं रहेंगी, यानी 16 सदस्यों में से 8 महिलाएं। यहाँ तक समझ में आया? केवल इतनी बात है इसमें। विद्यालय प्रबंधन समिति का गठन किया जाएगा, जिसका नाम एसएमसी होगा साथियों। वो उसके संगठन एवं कार्यों की बात की गई है धारा 21 में। धारा 22 पे चलते हैं। अब जो एसएमसी का गठन किया जाएगा उसके द्वारा विद्यालय विकास योजना तैयार करना होगा। विद्यालय की क्या विकास योजनाएं रहेंगी उनको तैयार करना रहेगा, यानी प्रत्येक शाला प्रधान मतलब प्रधानाध्यापक, प्रधानाध्यापक यानी प्रिंसिपल, प्रिंसिपल का प्रिंसिपल प्रिंसिपल का क्या दायित्व रहेगा? प्रिंसिपल का ये दायित्व होगा कि वह सत्र प्रारंभ होने से पूर्व अपनी प्रारंभिक स्तर की शिक्षा में सुधार करने हेतु एक अल्पकालीन प्रपत्र में वार्षिक विकास योजना का प्रारूप तैयार करे, जिसे संस्थागत नियोजन कहा जाता है। मतलब एसएमसी द्वारा विद्यालय विकास योजना तैयार करना, विद्यालय विकास योजना जो एसएमसी टीम बनाई गई है उसके द्वारा द्वारा क्या विद्यालय विकास योजना तैयार करना, विद्यालय विकास योजना तैयार करना। योजना सरकार द्वारा बनाई जाने वाली योजना व अनुदान के आधार पर होनी चाहिए। उस संगठन का ये कार्य है, उस प्रधानाध्यापक का ये कार्य है कि वो जो एसएमसी टीम बनाई है उसके साथ मिलकर एक विकास योजना तैयार करे। विकास योजना वो हो जो सरकार के अनुदान के आधार पर हो। धारा बाईस ये बात करती है। धारा तेईस क्या बात कहती है? धारा तेईस साथियों सिंपल सी बात कहती है, शिक्षक नियुक्ति एवं शर्त व वेतन भत्ते से सेवा नियम की बात करती है। मतलब शिक्षक नियुक्ति, शिक्षक नियुक्ति की बात करती है। शिक्षकों की योग्यता किस आधार पर रहेगी, मतलब शिक्षक की नियुक्ति बीएड से पहले शिक्षक की नियुक्ति नहीं होती है, तो बीएड शिक्षक की नियुक्ति की बात की गई है इसमें, यानी बीएड बीएड करे हुए शिक्षकों को लिया जाएगा। शिक्षक नियुक्ति हेतु उनकी शर्तें क्या हैं और उनकी भत्ते सेवाएँ क्या हैं, उनके बारे में बात की गई है। यानी शिक्षक नियुक्ति की शर्तों की बात की गई है। शर्तें कौन कौन सी, बीएड उनकी रहनी चाहिए और भी दो चार शर्तें जो होती हैं उनकी बात की गई है धारा तेईस में। धारा चौबीस क्या कहती है? धारा चौबीस कहती है साथियों, शिक्षक के कर्तव्य नियमित आना व समय पालन। शिक्षक के कर्तव्यों की बात करती है, शिक्षकों के दायित्व का उल्लेख किया गया है धारा चौबीस में। मतलब शिक्षक कैसा होना चाहिए, आदर्श व नैतिक शिक्षक होना चाहिए। शिक्षक के दायित्वों की बात की गई है। शिक्षक के दायित्व कौन से हैं कि शिक्षक नियमित आए और समय का पालन करें, पाठ्यक्रम संचालन व तय समय में पूरा करें, प्रत्येक बच्चे के पढ़ने के स्तर गति को जांचें, उसका नाम दर्ज करें, उसको गति को जांच कर नाम दर्ज करें, आधार पर शिक्षण योजना बनाएँ, आवश्यकता होने पर अतिरिक्त कक्षाएँ लें, माता पिता अभिभावक बच्चों की उपस्थिति में उनसे बातचीत करें, नियमितता बनाए रखें, शैक्षिक स्तर की नियमित जानकारी दे, सरकार द्वारा अन्य तय अन्य शैक्षिक कार्य न करने पर कार्रवाई, कार्रवाई से पूर्व सुनवाई का अवसर, शिक्षकों की समस्या को तय विधि से दूर करना आदि बातें धारा चौबीस में की गई है। शिक्षकों के कर्तव्यों की बातें की गई है धारा चौबीस में। साथियों यहाँ तक समझ में आया? धारा पच्चीस में, धारा पच्चीस में क्या कहा गया है? धारा पच्चीस में कहा गया है कि छह माह में अनुसूची में तय छात्र शिक्षक अनुपात, धारा सत्ताईस में दर्ज कार्यों के अतिरिक्त अन्य कार्य में शिक्षक को न लगाना। मतलब अब समझिए आप साथियों, इसमें बात की गई है धारा जो पच्चीस है, इसमें बात की गई है कि छात्र व शिक्षक का अनुपात क्या रहेगा। अब देखिए, प्राथमिक शिक्षा में चालीस, प्राथमिक शिक्षा में चालीस बच्चों पे एक शिक्षक को रखा जाएगा, ये अनुपात है प्राथमिक कक्षा का। और उच्च प्राथमिक में पैंतीस में एक छात्र एक अध्यापक, चालीस छात्रों में एक अध्यापक अनुपात है साथियों। मतलब यह अनुपात है प्राथमिक विद्यालयों का और यह अनुपात है उच्च प्राथमिक विद्यालयों का। प्राथमिक विद्यालयों में चालीस से लेकर चालीस बच्चों में एक शिक्षक और उच्च प्राथमिक में पैंतीस बच्चों में एक शिक्षक। तो शिक्षक अनुपात की इसमें बात की गई है, शिक्षक अनुपात की बात की गई है साथियों इसमें। अब देखो साथियों, धारा 25 में शिक्षक अनुपात की बात की गई है। धारा 26 में देखो, कुल स्वीकृति पदों में 10 परसेंट से अधिक रिक्त नहीं रखे जा सकते। मतलब किसी भी संस्था में शिक्षक के अध्यापक के जो पद हैं वो 10 परसेंट से ज़्यादा खाली नहीं होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि 50 परसेंट शिक्षक ही नहीं है स्कूल में, कम से कम 10 परसेंट, मतलब 10 परसेंट से अधिक शिक्षकों के पद खाली नहीं रहने चाहिए किसी भी संस्था में। धारा 26 में ये बात की गई है, कुल स्वीकृति पदों में से 10 परसेंट अधिक रिक्त नहीं रखे जाने चाहिए। जितने अगर जितने अधिक शिक्षक रखते हैं उसमें 10 परसेंट तो से तो कम बिल्कुल ही नहीं चलेगा। मतलब किसी विद्यालय में 10 परसेंट से अधिक, 10 परसेंट से अधिक शिक्षकों के पद खाली नहीं रखे जाएंगे। धारा 26 में ये बात कही गई है साथियों। धारा 27 में क्या बात कही गई है? धारा 27 में बात कही गई है कि कोई भी शिक्षक को, जो भी कोई भी अध्यापक हो, उसको शिक्षण के अतिरिक्त केवल राष्ट्रीय महत्व के कार्य वो पूरा करेगा। मतलब मतलब एक तो ये संसदीय चुनाव, यानी एक तो चुनाव के कार्य वो पूरा करेगा अध्यापक, एक तो इलेक्शन के कार्य करेगा चुनाव की, और दूसरा क्या करेगा जनगणना के, और तीसरा निर्वाचन के, और चौथा राष्ट्रीय आपदा के। मतलब जनगणना, निर्वाचन, राष्ट्रीय आपदा, केवल ये तीन कार्य करेगा, जनगणना, निर्वाचन और राष्ट्रीय आपदा। देखो, शिक्षक को 10 वर्षीय जनगणना, आपदा राहत, पंचायत राज संस्थाओं, स्थानीय निकाय, विधानमंडल, विधानसभा, संसदीय चुनाव से जुड़े कार्यों के अतिरिक्त अन्य कोई कार्य नहीं दिया जाएगा। यानी कि जनगणना से संबंधित, निर्वाचन से संबंधित और राष्ट्रीय आपदा से संबंधित के अलावा अध्यापकों का, शिक्षकों का यही कार्य होगा कि वो केवल शिक्षा कराएं और शिक्षा के अलावा केवल जनगणना, निर्वाचन और राष्ट्रीय आपदा के कार्य उनको दिए जाएंगे। धारा 27 ये बात कहती है। धारा 28 क्या बात कहती है? धारा 28 कहती है साथियों, शिक्षक प्राइवेट ट्यूशन या प्राइवेट अध्यापन नहीं करा सकता। अगर वो गवर्नमेंट टीचर है तो वो प्राइवेट ट्यूशन व प्राइवेट अध्यापन है जो वो नहीं करा सकता साथियों। साथियों, अध्याय चार अपने पढ़ा, अध्याय चार पढ़ा, अध्याय चार में अपने धारा बारह से लेकर धारा अट्ठाईस पढ़ी। जिस भी भाई को समझ में नहीं है ये वो वापस देख लीजिए, मैंने दो दो तीन तीन बार समझा रखा है। धारा बारह से धारा अट्ठाईस अपन ने पूरी की अध्याय चार में। अध्याय तीन की क्लासें अपनी पहले हैं, प्ले लिस्ट आप ओपन कीजिए, उसमें आपको मिल जाएंगी ये क्लासें पर्यावरण अध्ययन वाले, उसमें ब्लॉग प्लेलिस्ट में पर्यावरण अध्ययन वाली प्लेलिस्ट में आपको और ये RTE Act की तीन क्लास पहले की मिल जाएंगी, जिसमें धारा अध्याय तीन तक अपन ने बात की है। अध्याय चार में धारा बारह से अट्ठाईस तक अपन ने बात की। अट्ठाईस क्या कहती है, शिक्षक प्राइवेट ट्यूशन और प्राइवेट अध्यापन नहीं कराएगा गवर्नमेंट टीचर। अब देखो साथियों, अब चलते हैं अपने, अब चलते हैं अध्याय पांच पर, अध्याय पांच की ओर। अध्याय पांच में उनतीस से लेकर तीस यानी दो ही धाराएं। अब एक चीज मैं आपसे पूछना चाहूंगा, आपको मैं पढ़ा रहा हूं तो चलो एक चीज बताइए आप, जो अध्याय पांच है उसमें उनतीस से लेकर तीस यानी दो धाराएं, और दो धाराएं कौन से अध्याय में हैं? तो और दो धाराएं अध्याय एक में आती हैं साथियों। अध्याय पांच में भी दो धाराएं और अध्याय एक में भी दो धाराएं हैं। अध्याय एक में कौन सी? एक और दो, और अध्याय पांच में उनतीस और तीस। अध्याय पांच में केवल दो धाराओं की बात करेंगे, उनतीस और तीस की। उनतीसवीं धारा क्या कहती है? प्राथमिक शिक्षा के लिए पाठ्यक्रम, शिक्षण प्रक्रिया, मूल्यांकन प्रक्रियाओं की बात करती है। यानी पाठ्यक्रम निर्माण मतलब जो पाठ्यक्रम की बात करती है, तो ये क्या बात करती है? ये बात करती है कि पाठ्यक्रम निर्माण कर्ताओं के अधिकार एवं कर्तव्यों की बात करती है। कौन सी धारा? उनतीस। इन सभी व्यक्तियों को इस बात का ध्यान रखा जाना चाहिए, मतलब जो पाठ्यक्रम बनाने वाले व्यक्ति हैं उनको ये बात, इस बात का ध्यान रखा जाना चाहिए कि किसी भी समाज, जाति, धर्म आदि के खिलाफ वो उसमें पाठ्यक्रम में बात न लिखें। जाति, धर्म और समुदाय के बारे में कोई भी ऐसी टिप्पणी ना करे जिसमें ऑब्जेक्शन उठे पाठ्यक्रम बनाते समय। धारा उनतीस में यह बात की गई है। शिक्षण प्रक्रिया क्या रहेगी और मूल्यांकन प्रक्रिया क्या रहेगी, इसकी बात किसमें कही गई है? धारा उनतीस में, अध्याय पांच की धारा उनतीस में। धारा तीस देखिए, धारा तीस में साथियों बात की गई है कि जो प्रारंभिक शिक्षा है, प्रारंभिक शिक्षा को पूर्ण करने तक किसी भी प्रकार की कोई भी परीक्षा का आयोजन नहीं किया जाएगा। यानी प्राथमिक शिक्षा यानी कक्षा आठ, एक से लेकर आठ, कक्षा एक से लेकर आठ तक किसी भी बोर्ड परीक्षा में बैठना आवश्यक नहीं है, पूरी करने पर प्रमाण पत्र दिया जाएगा। समझ रही है आप? अब आप कहोगे कि कक्षा आठ में तो बोर्ड होती है, लेकिन बोर्ड होती है लेकिन फेल करने का उसमें नियम नहीं है साथियों।
बोर्ड तो होती है लेकिन फेल नहीं कर सकते। धारा तीस क्या कहती है कि प्राथमिक शिक्षा यानी कक्षा आठ तक किसी बोर्ड परीक्षा में बैठना आवश्यक नहीं है, पूरी करने पर प्रमाण पत्र दिया जाएगा। मतलब उसमें फेल करने की कोई भी किसी भी उल्लेख नहीं है कि भाई फेल नहीं किया जाएगा कक्षा आठ तक। अगर कोई राज्य बोर्ड परीक्षा लेता है तो ले, लेकिन वो फेल नहीं कर सकता साथियों। आठ, कक्षा आठ तक ये बात कही गई है। जैसे कक्षा पाँच का भी तो बोर्ड होने लग गया अब, लेकिन उसमें फेल तो ना किया जाता है, नहीं किया जाता, उसमें केवल प्रमाण पत्र दिया जाता है। कक्षा आठ तक फेल नहीं कर सकते, ये नियम है, ये धारा तीस कहती है। साथियों, अध्याय पाँच में अपन ने पढ़ी धारा उनतीस, जो बात करती है कि भाई मूल्यांकन जो पाठ्यक्रम है वो बनाते समय जाति धर्म के खिलाफ पाठ्यक्रम नहीं बनाए जिससे कि ऑब्जेक्शन उठे। शिक्षण प्रक्रिया क्या रहेगी, मूल्यांकन प्रक्रिया क्या रहेगी, इसकी बात करती है धारा उनतीस। धारा तीस बात करती है कि कक्षा आठ तक किसी को भी छात्र को फेल नहीं किया जाएगा, यानी फेल करने का अर्थ है कक्षा आठ तक बोर्ड नहीं होगी, अगर बोर्ड लेती भी है तो उसको फेल नहीं किया जाएगा। धारा तीस ये बात कहती है। अब देखो साथियों, अध्याय छः, अध्याय पांच पढ़े अपन ने एक से लेकर पांच तक। अध्याय छः की बात करेंगे। अध्याय छः में आती है इकतीस से लेकर चौंतीस, यानी चार, चार धाराएं, इकतीस से लेकर चौंतीस तक अपन बात करेंगे अध्याय छः में। अध्याय छः में क्या है? शिक्षा अधिकार का संरक्षण, शिक्षा का अधिकार का संरक्षण, बालकों के अधिकार का संरक्षण, इसका अध्याय छः का नाम है बालकों के अधिकार का संरक्षण, शिक्षा अधिकार का संरक्षण, आप बालकों के अधिकार का संरक्षण इसका नाम है अध्याय छः का। अब देखो साथियों, अध्याय छः में इकतीसवीं धारा क्या कहती है, इसको देख लेते हैं। अध्याय छः में धारा इकतीस कहती है साथियों, बाल, बाल अधिकार संरक्षण आयोग, मतलब धारा इकतीस क्या बात कहती है? धारा इकतीस कहती है कि बाल अधिकारों के हनन के संबंध में शिकायत की प्राप्ति का उल्लेख इसमें किया गया है। बाल अधिकार संरक्षण आयोग, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग, राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग के कार्य, यानी सिंपल बात है कि केवल बाल अधिकारों के संबंध में शिकायत का उल्लेख इसमें किया गया है। शिकायत प्राप्ति का उल्लेख किस किस में? बाल अधिकार संरक्षण आयोग में आप शिकायत प्राप्ति कर सकते हो, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण में, राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग में। धारा इकतीस में ये बात कही गई है। धारा इकतीस में बाल अधिकारों के हनन के संबंध में शिकायत की प्राप्ति का उल्लेख किया गया है धारा इकतीस में। धारा बत्तीस देखिए, धारा बत्तीस क्या कहती है? बालक के अधिकार के संबंध में शिकायत। बालक के अधिकार के संबंध में शिकायत का अर्थ धारा इकतीस के तहत, जो धारा इकतीस में कहा गया है उसके तहत प्राप्त शिकायत पत्र को सत्यापन तथा निरीक्षण हेतु उच्च अधिकारी तक पहुंचाया जाएगा और बच्चों के अधिकार के संबंध में तीन माह के अंतर्गत शिकायतों को दूर किया जाएगा। बालकों के अधिकार के संबंध में शिकायत की बात की गई है धारा बत्तीस में। धारा बत्तीस में शिकायत की बात करते हुए ये कहा गया है कि अगर धारा इकतीस में जो शिकायत पत्र जो देते हैं, जो शिकायत करते हैं, उनको उच्च अधिकारी तक पहुंचाया जाएगा और तीन माह के अंतर, तीन माह के अंतर्गत शिकायतों को दूर किया जाएगा। कोई भी शिकायत अगर बच्चा करता है तो उसकी तीन माह के अंतर्गत सुनवाई होगी, तीन माह के अंतर्गत उसकी शिकायतों को दूर किया जाएगा। बालक के अधिकार के संबंध में शिकायती निराकरण व सुनवाई की प्रक्रिया की बात की गई है धारा बत्तीस में। मतलब कहने का अर्थ केवल इतना ही है कि अगर धारा इकतीस में ये बात की गई है, धारा इकतीस में क्या कहा गया? धारा इकतीस में कहा गया है कि भाई जो भी बालक हैं उनके अधिकारों का अगर हनन होता है तो इन सभी संस्थाओं में उनकी बात रखी जाएगी। और अगर अधिकारों का हनन होता है तो क्या अधिकारों का हनन होता है तो जल्दी से जल्दी उनकी सुनवाई प्रक्रिया की जाएगी, अधिकारों तक उनकी बात पहुंचाई जाएगी अधिकारी तक, और जल्दी से जल्दी तीन माह के अंतर्गत उनकी सुनवाई प्रक्रिया की बात करने की बात की गई है धारा बत्तीस में। साथियों धारा तैंतीस देखिए, अब धारा तैंतीस में क्या बात की गई है? धारा तैंतीस में बात की गई है कि जो RT act अपना, उसमें राष्ट्रीय सलाहकार परिषद का गठन, संगठन, कार्य, सदस्यों की नियुक्ति, वेतन भत्ते, सेवा सर्व सेवा शर्तें की बातें की गई है। देखिए RT act के नियमों में संशोधन करने हेतु तथा इससे संबंधित समस्याओं का समाधान करने हेतु केंद्र स्तर पर केंद्रीय सलाहकार परिषद को समय समय पर सलाह देनी होगी। मतलब राष्ट्रीय सलाहकार परिषद, केवल आप इतना ही याद रखें, धारा तैंतीस में बात की गई है राष्ट्रीय सलाहकार परिषद की, राष्ट्रीय सलाहकार परिषद की बात की गई है तैंतीस में, और धारा चौंतीस में राज्य सलाहकार परिषद की बात की गई है। मतलब उनके अधिकारों की, उनके गठन की, उनकी नियुक्ति की, उनके वेतन की बात की गई है धारा तैंतीस में राष्ट्रीय सलाहकार परिषद की, और धारा धारा चौंतीस में बात की गई है राज्य सलाहकार परिषद की। केवल आप इतना ही ध्यान रखिए, धारा तैंतीस में राष्ट्रीय सलाहकार परिषद की और धारा चौंतीस में राज्य सलाहकार परिषद की बात की गई, उनके संगठन, कार्य, सदस्य, नियुक्ति, वेतन भत्ते की बात की गई है। मतलब धारा तैंतीस में तो बात, धारा तैंतीस में तो बात की गई है राष्ट्रीय सलाहकार परिषद की, और धारा चौंतीस में राज्य सलाहकार परिषद के गठन की, संगठन की, कार्य की, सदस्यों की नियुक्ति की बात की गई है। केवल धारा तैंतीस और चौंतीस में आपको इतना ही ध्यान रखना है कि धारा तैंतीस में तो बात की गई है धारा 33 में तो बात की गई है राष्ट्रीय सलाहकार परिषद की और धारा 34 में राज्य स्तर के सलाहकार परिषद की। अब देखिए अध्याय छह तक अपन ने पढ़ा, उम्मीद करता हूं आपको समझ में भी आया होगा। अध्याय छह तक अपन ने पढ़ा, अब अध्याय सात करते हैं। अध्याय सात इंपॉर्टेंट इतना ज़्यादा नहीं है, इसमें से प्रश्न कम आते हैं, लेकिन 35 से लेकर 38 तक की धाराओं का इसमें उल्लेख किया गया है। प्रकीर्णन, विस्तार, सारांश या अन्य प्रासंगिक बातें, इसका नाम है अध्याय सात का अन्य प्रासंगिक बातें, प्रकीर्णन या विस्तार भी इसे बोलते हैं अपन। अध्याय सात, अध्याय सात में क्या है? धारा पैंतीस से लेकर अड़तीस तक। धारा पैंतीस क्या कहती है? धारा पैंतीस साथियों, अधिनियम को लागू करने के संबंध में अधिकारियों को निर्देश देने का पूरा अधिकार है। मतलब जो RT act अधिनियम है अपना 2009, उसको लागू करने के संबंध में जो अधिकारियों को निर्देश देने का पूरे अधिकारों की बात की गई है। अधिकारी निर्देश देने के पूरे अधिकारियों की बात किसमें की गई है? धारा 35 में। मतलब अधिनियम को लागू करने के संबंध में निर्देश देने का पूरा अधिकार है, धारा 35 ये बात कहती है। धारा 36 क्या कहती है? यदि कोई भी कर्मचारी किसी भी प्रकार का गलत व्यवहार करता है तो उसके संबंध में शिकायत दर्ज की जाएगी। यदि कोई भी कर्मचारी किसी भी प्रकार का गलत व्यवहार करता है तो उसके संबंध में शिकायत दर्ज की जाएगी। धारा 36 ये कहती है। कर्मचारियों की बात है, धारा 36 कहती है अगर कोई भी गवर्नमेंट का जो कर्मचारी है शिक्षा से संबंधित, अगर वो गलत व्यवहार करता है तो उनके संबंध में शिकायत दर्ज की जाएगी। धारा 36 ये कहती है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप सिर्फ ध्यान रखिए। धारा 36 ये कहती है कि गलत व्यवहार नहीं करे कौन, कोई भी कर्मचारी। धारा सैंतीस क्या कहती है? धारा 36 के तहत अगर कोई कर्मचारी गलत व्यवहार करता है और शिकायत दर्ज होती है तो सद्भावना व निष्पक्षता के साथ कार्रवाई की जाएगी, कोई भी अधिकारी के पक्षपात नहीं किया जाएगा। मतलब अगर कोई भी अधिकारी किसी भी विद्यार्थी के साथ गलत व्यवहार करता है तो धारा 36 के अंतर्गत उसको लिखा जाएगा, दर्ज किया जाएगा, लेकिन धारा सैंतीस में उस पर कार्रवाई की जाएगी, ये बात की गई है निष्पक्षता से। लास्ट की धारा 38 क्या बात कहती है साथियों? धारा 38 बात कहती है RT act 2009 की सभी धाराओं में परिवर्तन करने का अधिकार समुचित सरकार रखती है। समुचित सरकार क्या बात करती है? समुचित सरकार ये बात कहती है कि जो RT act 2009 है कि जो सभी धाराएं हैं उसमें परिवर्तन करने का अधिकार किसको दिया गया है? समुचित सरकार को, यानी केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार को RT act की सभी धाराओं में वो परिवर्तन कर सकती है। साथियों यहाँ पे अपना RT act समाप्त होता है। देखो।